5th service एक मेजर सर्विस है, इसलिए सारे पार्ट्स खोलकर साफ करने पड़ेंगे, चेक करने पड़ेंगे, कुछ रिप्लेस भी करने पड़ेंगे। हेलो दोस्तों, आज मैं आया हूँ विभोर भाई की dominar 400 की सर्विस करवाने के लिए। ये गाड़ी 2019 वाली dominar 400 UG है और इसकी 5th service आज हो रही है। 13,000 किलोमीटर से गाड़ी कंप्लीट कर चुकी है। थोड़े से प्रॉब्लम्स हो चुके हैं अब इसमें शुरू, जैसे कि अब इसको कोल्ड स्टार्ट करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, ट्रैफिक सिग्नल पर हम लोग अगर गाड़ी को बंद करते हैं तो वहाँ दिक्कत आती है। तो 13,000 किलोमीटर में थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ चीज़ें हैं जो रिप्लेस या रिपेयर करने की ज़रूरत पड़ सकती है। कुछ क्लीनिंग से भी काम हो जाएगा। Let's see क्या क्या चीज़ें करने से हमारी कौन कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व होती है। गाड़ी को और स्मूथ परफॉर्मेंस के लिए हम लोगों को रेडी करना है। ये गाड़ी में वैसे विभोर भाई को कोई खास प्रॉब्लम नहीं होती है, बट कोई नया राइडर अगर इसको राइड करे तो उसको एज इजीली नहीं राइड करने मिलती। तो कुछ छोटी मोटी चीज़ें हैं जो इसके ओनर शायद एकदम से नोटिस नहीं कर पाए, वो सब चीज़ें मैं नोटिस कर रहा हूँ। और मैं ये गाड़ी को कुछ दिनों से ऑलरेडी चला रहा हूँ, एक हफ्ता ये गाड़ी मेरे पास ही रही है। सो मैं अकॉर्डिंगली इस गाड़ी में कुछ चीज़ों को ठीक करवाऊंगा। वैसे ही गाड़ी कंफर्टेबल बहुत है, परफॉर्मेंस भी अच्छा दे देती है और सिटी राइडिंग करने वक्त भी मज़ा बहुत आता है। साउंड भी इसका ड्यूल बैरल एग्जॉस्ट बहुत अच्छा करता है। So I am enjoying riding this one. And colour इसका इतना खूबसूरत है ना, ये जो ऑलिव ग्रीन कलर वाली dominar 400 ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। People wanted this in 250 also but that's not possible as of now. और ये रोहित भाई का बे है जहाँ पर हमने NS 200 का भी कई बार सर्विस करवाया हुआ है, उसके भी और वीडियो आने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग गाड़ी का टैंक ओपन कर रहे हैं, क्योंकि टैंक ओपन करने के बाद में सेंटर वाला स्पार्क प्लग और फिर लेफ्ट और राइट वाला स्पार्क प्लग भी निकाला जाएगा, जिसकी क्लीनिंग शुरू होगी। सो ऐसी बहुत सी चीज़ें हम लोग डिटेल में देखेंगे आज, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि आप भी समझ सकें आपकी dominar 400 मेंटेन करना कितना इजी है या कितना डिफिकल्ट है, क्या खर्चा हो सकता है, क्या क्या चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है, वो सब चीज़ें आपको जानना है तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि ऐसे बहुत सारे informative bike reviews, super bike videos, ride moments, vlogs, बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं। So stay tuned with us. So ये विभोर भाई का एयर फिल्टर है, काफ़ी ज़्यादा डर्टी हो चुका है। क्लीनिंग से काम बन सकता है बट हम लोग इसको रिप्लेस ही करेंगे। और ये है सेंटर स्पार्क प्लग जो काफ़ी अनक्लीन लग रहा है, इसमें कार्बन जमा हो चुका है। कार्बन क्लीनिंग होगी, गैप सेटिंग भी चेक की जाएगी। और ये वाला लेफ्ट साइड का स्पार्क प्लग है, क्योंकि ये गाड़ी में DTSI engine है तो ट्रिपल स्पार्क प्लग इसमें होते हैं। अब एक एक करके सारे स्पार्क प्लग्स को क्लीन किया जाएगा। कार्बन क्लीनिंग बहुत इजी प्रोसेस है, बस स्पार्क प्लग को बाहर निकालना एक ट्रिकी प्रोसेस होता है। और क्लीनिंग के अलावा गैप चेकिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। और जो सिर्फ सेंटर वाला स्पार्क प्लग है उसी में हम लोगों को गैप थोड़ा सा अलग लगा, तो उसकी गैप सेटिंग जो है हम लोगों ने वापस से ठीक कर दी। और इसके अलावा बाकी सारे जो स्पार्क प्लग्स थे उनको सिर्फ क्लीन करना पड़ा, गैप सेटिंग की प्रॉब्लम बाकी स्पार्क प्लग में नहीं थी।
यहाँ पर एक पाइप है जो काफ़ी ज़्यादा रस्टी लग रहा है मुझको और शायद ये मुंबई में रहने की वजह से हुआ है, गाड़ी में मॉइस्चर आ चुका है बहुत ज़्यादा। I am not sure उसको कैसे सॉल्व किया जाएगा। और ये है इंजन ऑयल का किट और यहाँ पर हम लोगों ने engine oil filter, oil seal और एयर फिल्टर भी ला लिया है। इंजन ऑयल के जो किट है इसको भी अभी एक एक करके वापस डाला जाएगा, पर पहले इंजन ऑयल को ड्रेन करना है। और उससे पहले जो चीज़ ऑलरेडी चल रही है उसका काम किया जाए तो हम लोग पहले एयर फिल्टर चेंज कर लेते हैं। पुराना वाला एयर फिल्टर गंदा था, उसको फेंक दिया जाएगा, नया लगाया जाएगा। यही रिकमेंडेड भी होता है, जब आपकी मेजर सर्विस है तो एयर फिल्टर रिप्लेस कर लो, परफॉर्मेंस बहुत इंप्रूव हो जाएगा, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा हो जाएगा। और ये आपका फ्यूल फिल्टर है जो फ्यूल को डायरेक्टली इंजन में जाने नहीं देता, तो फ्यूल चैम्बर से निकलने के बाद में फ्यूल फिल्टर से होते हुए प्रेशर अकॉर्डिंगली जो सही है उसके हिसाब से भेजता है। अगर प्रेशर ज़्यादा होगा तो यही फ्यूल फिल्टर वापस से फ्यूल टैंक में फ्यूल को रिवर्ट कर देगा और प्रेशर अगर सही रहेगा तो ये फ्यूल फिल्टर से होते हुए फ्यूल पहुंच जाएगा आपके इंजन में। तो अच्छी बात है कि यहाँ पर इंजन का ख्याल रखने के लिए बहुत सारे सिस्टम्स लगे हुए हैं। और ये आपका ओरिजिनल फ्यूल टैंक है, जो ऊपर वाला टैंक होता है जो सिर्फ दिखने के लिए अच्छा होता है, वो आपका एक्चुअली में सिर्फ टैंक पैनल होता है जो डिज़ाइन एलिमेंट का काम करता है, बट एक्चुअल फ्यूल टैंक जो आपका वो ये है। इसके अलावा विभोर भाई की गाड़ी में येलो पेंट लग गए थे रिम्स में कहीं से, पता नहीं कैसे, और वो चीज़ को क्लीन करने में बहुत डिफिकल्ट हुई थी उनको। सो मैंने यहाँ पर जो एक टेक्नीशियन मेरे साथ हैं उनको बताया तो उन्होंने भी एक सोल्यूशन लिया और घिसाई कर करके उसके दाग हैं पेंट के वो निकाल दिए। फाइनली जो टैंक पैनल है उसको वापस से फिट किया जा रहा है टैंक के सारे काम हो जाने के बाद में। और ये एक बहुत ट्रिकी काम है क्योंकि बहुत सारे केबल्स हैं जो प्लग्स हैं उनको वापस से सही जगह पर लगाना और उसके साथ साथ टैंक को फिट करना वो बहुत ट्रिकी काम हो जाता है। So only an expert who is trained by Bajaj can do this. That's why we recommend कि आप बजाज की डोमिनार बाइक चलाते हो तो उसको अच्छे सर्विस सेंटर में ही, बजाज ऑथोराइज सर्विस सेंटर में ही रिपेयर एंड सर्विस करवाओ। इसके बाद बैटरी भी हम लोगों ने चेकअप किया तो RPMs के साथ में बैटरी चार्ज हो रही थी। Then we figure out कि बैटरी भी अभी हेल्दी है, nothing to worry about that. अब वक्त है इंजन ऑयल को ड्रेन करने का, बट मैंने यहाँ नीचे में कुछ गंदगी सी नोटिस की, ग्रीजी हो गई है जो बहुत ज़्यादा, इसकी सफाई बहुत टाइम से नहीं हुई थी, तो आज मैं इसको भी साफ़ करवा लूँगा। डीजल क्लीनिंग करनी पड़ेगी शायद यहाँ पर। और ये इंजन ऑयल सबसे पहले ड्रेन किया गया और यहाँ पर अपने को वो भी ऑयल स्टर्नर हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। एक्चुअली इस गाड़ी में दो हैं, NS 200 मैंने सिर्फ एक देखा था बट ये वाले में दो है। तो एक तो अपने लेफ्ट साइड से अपने को दिख जाएगा जो अपन मेन ऑयल इंजन ऑयल को ड्रेन करते हैं वहाँ से निकल जाता है, दूसरा जो है वो सामने की तरफ है। तो एक एक करके दोनों को क्लीनिंग भी करना होता है।
पूरा इंजन ऑयल ड्रेन हो जाने के बाद में जो ऑयल फिल्टर है उसको भी रिप्लेस करना पड़ता है और ये जब जब ऑयल चेंज होगा तब तब ऑयल फिल्टर रिप्लेस करना ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारा कचरा और दूसरे कंटामिनेंट्स जो हैं वो इसमें आकर के रुक जाते हैं। तो अच्छा होगा कि अपन ऑयल फिल्टर जो है उसको भी बार बार चेंज कर लिया करें। नया वाला ऑयल फिल्टर जो है वो यहाँ पर रहा और थोड़ा सा एक्सपेंसिव है यूजुअल बाइक से, कम्यूटर बाइक से कंपैरिजन में, बट ये अच्छा काम करने के लिए है तो थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी का होना भी ज़रूरी है। ऑयल सील तो हर बार बदली ही जाती है, उसको तो कोई चार्ज भी नहीं लगाया जाता। और मैंने पहली बार देखा जो ऑयल फिल्टर है ना उसको पहले से ऑयल से थोड़ा सा फिलअप कर दिया गया, अंदर से उसको वेट कर दिया गया, उसके बाद उसको प्रेस किया गया। So I like this small small detailing by the worker here. अच्छी सर्विस हो रही है। और अब इंजन ऑयल जो है वो रिफिल करना है, जो इंजन ऑयल चेम्बर है उसमें तो सारी बॉटल्स के कैप्स एक साथ खोल दिए गए ताकि जब रिफिलिंग का काम चालू हो तो नॉन स्टॉप सारी की सारी बॉटल्स को एम्प्टी किया जा सके। इसके बाद चेन टाइटनिंग का प्रोसेस किया गया क्योंकि ये गाड़ी अक्सर डबल सीट में भी चलती है। चेन का अच्छी तरह से टाइट रहना भी बहुत ज़रूरी है ताकि परफॉर्मेंस में किसी किस्म का लैग ना हो। और अब हम जाएंगे जो बाकी की क्लीनिंग बची हुई थी वो करने के लिए, बाद में चेन क्लीनिंग चेन लुब्रिकेशन दोबारा करेंगे। तो diesel wash पहले हो जाए, जितने भी ऑयली एंड ग्रीजी मार्क्स हैं गाड़ी में वो सब क्लीन कर दिए जाए। सो एक बहुत लंबे समय तक ये गाड़ी जो है वो अच्छा स्मूथ परफॉर्मेंस देती रह सकेगी, एफिशिएंसी के साथ चलेगी। और जो बंदा है जो उसको चलाता है, जो ओनर है अपना विभोर भाई, वो भी काफ़ी हैप्पी रहेगा इस गाड़ी के साथ में अभी। सो फाइनली सारी मैकेनिकल सर्विस हो जाने के बाद और वॉश एंड क्लीन सब कुछ हो जाने के बाद में दोबारा चेन क्लीनिंग एंड लुब्रिकेशन हो गया। इसके बाद मैं डिस्क को दोबारा वाइप करने के लिए मैं आपसे कह दूंगा। और चेन क्लीनिंग लुब्रिकेशन जो प्रोसेस है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सर्विस करने के बाद में अच्छी हो जाती है बाइक, लेकिन अगर एक सर्विस से दूसरे सर्विस के बीच में भी आप चेन क्लीनिंग लुब्रिकेशन अपने घर में कर सको तो अच्छा ही है। मैंने डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स दिए हैं ताकि आप अपने घर पर मंगवा सकें अपनी बाइक के लिए चेन क्लीनिंग एंड लुब्रिकेशन। इसके अलावा गाड़ी में ग्रीजिंग वगैरह भी कर दी गई सारे पाइवट पॉइंट्स पर, जॉइंट्स पर, ताकि वो भी स्मूथ ऑपरेशन दे सकें। एंड सबसे आखिरी में गाड़ी में पॉलिशिंग कर दी गई। So in total we had a very good service and I hope you guys also enjoyed and had a good information from this. So thank you for watching.